ये संत हैं तोटकाचार्य जी महाराज, शंकराचार्य जी महाराज के शिष्य हैं। शंकराचार्य जी जब अपना सत्संग शुरू करते थे तो ये देखते थे कि तोटकाचार्य आए कि नहीं। तो एक दिन तोटकाचार्य नहीं आए थे, सत्संग में विलंब हो रहा था। तो अन्य शिष्यों ने कहा कि महाराज जी वो तो बिल्कुल अनपढ़ है, तोटकाचार्य जिसको आप बता रहे हैं वो तो बिल्कुल अनपढ़ है, वो क्या समझेगा, वो बिना बात के बैठा रहता है, तो उसका इंतज़ार क्यों कर रहे हैं, आप सत्संग शुरू करें। तो शंकराचार्य जी ने कहा कि बेटा पढ़ाई लिखाई ही आवश्यक नहीं होती है ज्ञान के लिए, ज्ञान के लिए श्रद्धा बहुत ऊंची चाहिए तभी ज्ञान पचता है, नहीं तो ज्ञान का अहंकार होता है, ज्ञान जीवन में नहीं उतरता। तो ये दिखलाने के लिए कि उनके अंदर पात्रता है, उन्होंने कहा अभी इंतज़ार करो फिर तुम लोगों को पता चल जाएगा। तो वो अनपढ़ होने पर भी स्नान करके जब आने लगे तो नवीन नवीन श्लोक बना करके बोलते हुए, तोटक नाम का एक छंद होता है, उस छंद में रचना करते हुए नए नए श्लोकों को बोलते हुए आ रहे थे। उन कठिन और सारगर्भित श्लोकों को सुन करके शंकराचार्य जी के सब शिष्य हैरान रह गए। उन्होंने कहा कि महाराज इतना ज्ञान तो हम लोगों में से किसी को नहीं, जबकि हम लोग बहुत पढ़े लिखे हैं। भगवान शंकराचार्य ने कहा बस यही विशेषता होती है श्रद्धा की, जिसके अंदर श्रद्धा महान होती है, बलवती होती है, वही सच्चा ज्ञानी पुरुष होता है, अर्थात ज्ञान को प्राप्त कर लेता है। ये तोटकाचार्य जी महाराज हैं। श्री राधे राधे। अभी आप लोगों ने तोटकाचार्य जी की बात सुनी। गुरु महाराज के प्रति श्रद्धा भाव होने से कितनी बड़ी शक्ति प्राप्त हुई। अनपढ़ होकर के गंभीर ज्ञान की वार्ता मुंह से निकलने लगी। ऐसे ही जिस किसी साधक के अंदर भगवान के प्रति और अपने गुरु जी के प्रति बहुत श्रद्धा भाव होता है, उसके लिए ठाकुर जी दैवी शक्ति प्रदान कर देते हैं। कल हम आप लोगों को सुना रहे थे गोविंद स्वामी की बात। ये गोविंद स्वामी भगवान के द्वापर युग में श्री दामा जी जो थे उन्हीं के अवतार थे, और इनका जन्म हुआ था राजस्थान में भरतपुर के निकट में आतरी एक ग्राम है, वहाँ पर लगभग 500 वर्ष पहले। तो जब इनका जन्म हुआ तभी से इनके अंदर दैवी शक्तियाँ दिखलाई पड़ने लग गई। छोटे से बच्चे से तभी कविता की शक्ति प्रकट हुई, गायन की शक्ति प्रकट हुई, और फिर भगवान ने ऐसा बना दिया बानक कि विठलनाथ गोसाई जी का एक सेवक इनको वहीं इनको मिल गया। तो उससे कुछ वार्ता हुई। तो गोविंद स्वामी ने पूछा कि ठाकुर जी की लीलाओं का साक्षात दर्शन कैसे हो सकता है? तो उस संत ने कहा कि इस समय ठाकुर जी को श्री विठलनाथ गोसाई जी महाराज ने अपने वश में कर रखा है, यदि उनकी कृपा हो तो यह सब संभव है। तो उसने कहा, गोविंद स्वामी ने कहा, स्वामी इसलिए कहा जाता था गोविंद स्वामी को कि वो एक उच्च कुल के ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे। तो वहाँ पर उस परिवार में ही शिष्य बनने के लिए लोग बहुत आते थे। तो बहुत से लोग उनके शिष्य बचपन में ही हो गए थे, इसलिए उनको गोविंद स्वामी कहा जाता था। तो उन्होंने उन संत जी से कहा कि मुझे विठलनाथ गोसाई जी का सेवक बनवा दीजिए, स्वामी बनने से तो मुझे भगवान की प्राप्ति नहीं हो रही, मैं सेवक बनूंगा उनका। तो उनको गोकुल ले गए और गोकुल जब पहुँचे गोविंद स्वामी तो वहाँ उन्होंने देखा कि विठलनाथ गोसाई जी यमुना जी के किनारे ठकुरानी घाट पर स्नान करके बैठे हैं और संध्या वंदन कर रहे हैं। तो संध्या वंदन करना तो एक सामान्य ब्राह्मण का धर्म था उस जमाने में। तो उन्होंने समझा गोविंद स्वामी ने कि ये तो कर्मकांडी लग रहे हैं और कर्मकांडी होने पर इनको कहाँ विशेष भगवत भक्ति का रस प्राप्त हो सकता है। तो उनको शंका हुई कि ये भक्त तो हो नहीं सकते। गोसाई जी ने समझ लिया इनके अंदर की बात। तो विठलनाथ गोसाई जी ने इनका नाम लेकर के ऐसे बुलाया जैसे बहुत पहले से परिचय हो। अरे गोविंद स्वामी आओ बेटा, बड़े प्यार से बुलाया। और फिर बिना उनके पूछे ही विठलनाथ गोसाई जी ने गोविंद स्वामी को समझाया कि भक्ति का जो धन है बहुत कीमती है, संपूर्ण साधनाओं का फल है भक्ति, और उस फल की सुरक्षा करने के लिए चारों तरफ से कर्म का कांटा लगाना पड़ता है, नहीं तो सुरक्षा कैसे होगी। तो ये कर्मकांड जो तुम मुझे करते हुए देख रहे हो संध्या बंदन का, ये चारों तरफ से मैंने कांटा लगा रखा है भक्ति के फल की सुरक्षा करने के लिए। अब गोविंद स्वामी के मन में जो शंका हुई थी उसका उत्तर दे दिया उन्होंने। फिर उनके समझ में आ गया कि महाराज एक भक्ति को गुप्त रखने के लिए कर्मकांड का बाह्य आचरण करते हैं। और तब उन्होंने प्रणाम किया गोसाई जी को और वैष्णवी दीक्षा उनको प्राप्त हुई। अब वो गोविंद स्वामी से गोविंद दास हो गए।
अब क्योंकि संत हो गए, अब गोविंद दास नाम हो गया, पुराना गोविंद स्वामी नाम समाप्त हुआ। एक बार उनके गांव के लोग गोकुल में आए उनसे मिलने के लिए, तो उनसे जब अनजान लोग थे, थोड़ा परिचय हल्का सा था, पुराना टाइम काफ़ी बीत गया था तो पहचान भी नहीं पाए वो लोग। तो गोविंद स्वामी से ही पूछा गांव के लोगों ने कि गोविंद स्वामी कहाँ हैं, हम उनसे मिलना चाहते हैं। तो गोविंद स्वामी ने कहा कि उनको मरे हुए तो बहुत दिन हो गए, गोविंद स्वामी को मरे हुए बहुत दिन हो गए। फिर जहाँ वो रहते थे उनके घर पहुँचे वो लोग, तो वहाँ पता चला कि वो तो वही थे जो कह रहे थे कि गोविंद स्वामी को मरे हुए बहुत दिन हो गए। तो गांव के लोगों ने कहा कि महाराज आपने ऐसा क्यों कहा? तो उन्होंने कहा भैया गोविंद स्वामी तो मर गए, अब गोविंद दास बचे हैं, अब स्वामी नहीं है। मैं तो अब अपने गुरुदेव का और ठाकुर जी का दास हूँ। तब लोगों को समझ में आया कि इनके अंदर बिल्कुल अहंकार नहीं है, ये तो अब भगवान की भक्ति के रंग में रंग गए हैं। इनके साथ महाराज भगवान स्वयं भजन गाते थे। जब ठाकुर जी के साथ इनका भजन होता था तो ठाकुर जी तो दिखलाई नहीं पड़ते थे, तो कभी-कभी ऐसे शब्द बोल देते थे कि लोगों को आश्चर्य होता था कि लगता है कि भगवान भी हैं। क्योंकि एक बार वो भजन गा रहे थे तो एक भक्त बैठा हुआ था पास में, तो भगवान भी गा रहे थे तो भगवान का तो दूसरे लोग सुन नहीं रहे थे, तो तान में जो ले रहे थे भजन में उसमें थोड़ा सा अंतर आया। तो ठाकुर जी से ही गोविंद दास जी ने कहा कि तान सूधी लो, तान सूधी लो सही ढंग से। तो जो और संत बैठे थे वो समझ गए कि लगता है कि कोई और भी ठाकुर जी की लीला इनके साथ हो रही। तो एक दिन विट्ठलनाथ गोसाई जी ने पूछा कि ठाकुर जी कैसे गाते हैं? तो बोले कि प्रिया जी जैसा गाती हैं वैसा ठाकुर जी भी नहीं गा पाते हैं। तब विट्ठलनाथ गोसाई ने समझ लिया इनके ऊपर प्रिया जी की भी कृपा है, राधा रानी भी साथ में गाती हैं, कन्हैया भी साथ में गाते हैं। ऐसे अंतरंग भक्त थे कि जब ये भजन गाते थे तो राधा रानी भी गाती थी और भगवान भी गाते थे। और वो कह रहे हैं अपने गुरुदेव से कि राधा रानी की बराबर सुंदरता तो भगवान के गायन में भी नहीं है। ऐसी विचित्र भक्ति थी इनके ऊपर, पूरी कृपा थी ठाकुर जी की। तो भगवान इनके साथ खेलते थे, मैंने कल भी बताया था आपको, वो पीठ पर बैठा करके दौड़ रहे थे और लघुशंका भी चलते चलते किए थे, ये आप लोगों ने सुना था कल। अब आगे की कई लीलाएं हम आपको सुनाएंगे। तो बात ये थी कि एक दिन ठाकुर जी के साथ गोविंद दास जी का गुल्ली डंडा का खेल हुआ। अब गुल्ली डंडा के खेल में दांव दिए बिना ठाकुर जी का आया दांव देने का, तो वो भाग करके मंदिर में छिप गए। और फिर खदेड़ते खदेड़ते गोविंद दास जी पहुँचे और मंदिर में घुसे और मंदिर में घुस करके उन्होंने गुल्ली मारी श्रीनाथ जी को। अब जो पुजारी था मंदिर में, उसने सोचा बताओ पता नहीं कहाँ की गंदी गुल्ली और ला करके श्रीनाथ जी को मार दिया गोविंद दास ने। तो शुद्धता का विचार करके, अब गुल्ली अपवित्र है और शुद्धता का विचार करके वो पुजारी जी नाराज हुए और उनका गोविंद दास जी ने अपराध किया है, उनका अपराध मान करके उनको ढकेल करके मंदिर से बाहर किया, क्योंकि वो गोविंद दास का और भगवान के खेल का प्रेम के रस तो वो जानते नहीं थे, इसलिए ऐसा उन्होंने कर दिया। और इधर भगवान मंदिर में बैठे हैं और सोच रहे हैं कि गोविंद दास को तो ढकेल दिया गया, पुजारी तो समझा नहीं। अब वो जा करके गोविंद दास एक जगह बैठ करके आ, सोच रहे हैं कि ये कभी तो निकलेंगे और जब निकलेंगे तब मैं इनको मज़ा चखाऊंगा। तो वहाँ से बैठ करके भजन गा रहे थे <laughs> भगवान के लिए। पोत ले के आयो भाज गंवार, गंवार भगवान को कह रहे हैं कि अब भगवान के ऊपर जब दांव आया तो दांव दिए बिना ये भाग करके मंदिर में छिप गए हैं। अब खोल किवार धंसे घर भीतर सिखाई दिए लगवार। दरवाजा खोल के मंदिर में घुस गए हैं और अपने ये लफंगा साथियों को मुझे रोकने के लिए लगा दिया। भगवान से ही अकेले में बैठ के उगा के कह रहे हैं, कबहू तो निकसै गो बाहर, ऐसी दऊंगो मार, गोविंद प्रभु सो बैर करके सुखी न सोए यार। गा भी रहे थे और रो भी रहे थे। इधर विट्ठलनाथ गोसाई जी महाराज ने जब भगवान के सामने भोग रखा तो भगवान ने भोग कोई लिया ही नहीं। गोसाई जी ने पूछा है, जय जय प्रभु, आज क्यों नहीं खा रहे हो आप, क्या बात है? तो श्रीनाथ जी ने कहा कि मुझे आपके कोई भोग भी अच्छे नहीं लग रहे हैं। यदि आप मुझको खिलाना चाहते हैं तो मेरे सखा गोविंद दास को ले आइए, उसको मना करके ले आइए। उसका मुझ पर दांव था, लेकिन मैं दांव दिए बिना भाग के आ गया, इसलिए उसने गुल्ली मुझको मारी थी और उस बात को पुजारी तो समझ नहीं पाया और धक्का देकर निकाल दिया। अब वो एक जगह रास्ते में बैठा है, जिस रास्ते हम वन में जाते हैं गाय चराने के लिए और खेलने के लिए उसके साथ, तो बाहर निकलूँगा तो वो मुझे मार लगाएगा, वो गाली दे रहा है मुझको, उसको आप खोज करके लाइए, मना करके, तभी मैं खाऊंगा। वो उसको मेरे साथ उसको बैठा के खिलाइए। अब विट्ठलनाथ गोसाई को तो सब पता था कि गोविंद दास के साथ श्रीनाथ जी महाराज खेलते हैं, इसलिए विट्ठलनाथ गोसाई जी चले। विट्ठलनाथ गोसाई जी की उम्र भी काफ़ी हो गई थी, शरीर भी थोड़ा भारी था, तो एक छड़ी लेकर चले। तो गोविंद दास ने समझा कि श्रीनाथ जी ने मेरी शिकायत कर दी और गुरुदेव गोसाई जी महाराज मुझे डंडा मारने के लिए आ रहे हैं। गोविंद दास और जोर से भागे। तब श्रीनाथ जी ने तो पूरी बात बताई दी थी। तो विट्ठलनाथ गोसाई ने चिल्ला कर कहा, भाग नहीं, भाग नहीं, मैं मारने के लिए नहीं आ रहा हूँ, तेरे सखा ने कुछ खाया नहीं, वही बुला रहा है, श्रीनाथ जी बुला रहे हैं, तू साथ में बैठेगा तभी कुछ खाएंगे। तो गोविंद दास ने क्या कहा, बड़ी मुश्किल से रुके वो, फिर पास में आकर के बोले कि यदि मेरे जाने पर, मंदिर में जाने पर श्रीनाथ जी सिर नीचा करके अपनी हार मान लें तो मैं माफ़ कर दूंगा, नहीं तो मैं मारे बिना छोड़ूंगा नहीं। ऐसे भाव में विभोर थे कि गुरु जी के सामने भगवान से के विषय में कह दिया कि अपनी हार स्वीकार कर लेगा सिर झुका करके श्रीनाथ ठाकुर, तब तो मैं छोड़ दूंगा, नहीं तो मैं मारूंगा। अब विट्ठलनाथ गोसाई हंसने लगे, अच्छा भैया चल तू। जब मंदिर में गए गोविंद दास जी तो ठाकुर जी ने सिर झुका करके हार अपनी स्वीकार की। बोले गोविंद दास मेरी हार है, मैंने अपनी हार स्वीकार कर लिया, आजा हम दोनों बैठ करके एक साथ पाएंगे। महाराज कितनी भक्ति थी कि मंदिर में पर्दा लगाया गया और विट्ठलनाथ गोसाई जी ने भोग जो रखा, गोविंद दास ने और श्रीनाथ भगवान ने दोनों ने एक साथ एक दूसरे को खिलाया। वो उनके मुंह में डाल रहे हैं, वो उनके मुंह में डाल रहे हैं, इस तरह से उस दिन भोग और होगा था उन लोगों ने। एक दिन तो गोविंद दास के साथ ठाकुर जी ने बड़ी अटपटी लीला की। गोविंद दास जी शौच के लिए जलपात्र लेकर के जंगल में बैठे थे। जहाँ पर वो जंगल में बैठे थे वहाँ अकौड़ा के पेड़ थे, मदार बोला जाता है पूरब की तरफ, यहाँ अकौड़ा बोलते हैं ब्रज में, अकौआ भी कहीं कहीं बोलते हैं, अर्क उसका शुद्ध नाम है। तो मदार के पेड़ों के बीच में वो बैठ करके शौच क्रिया के लिए निवृत्त हो रहे थे। तो भगवान को गोविंद दास के बिना चैन नहीं पड़ रही थी। अब भगवान क्या हो तो सखा उनके समझो, वो पहुंच गए। अभी तो शौच क्रिया से निवृत्त नहीं हुए थे गोविंद दास, और श्रीनाथ जी सवेरे सवेरे उनके सामने जाके खड़े।
और भगवान श्रीनाथ ने गोविंद दास से कहा, अरे खेल ले मेरे साथ, मैं खेलने के लिए आया हूँ। तो जनेऊ कान पर चढ़ी हुई थी, तो गोविंद दास ने ऊ ऊ ऊ करके लोटा उठा के दिखाया कि मैं शौच के लिए बैठा हूँ, अभी कैसे खेलूँ। भगवान ने कहा, थोड़ा सा डांट करके जैसे सखा को बोलते हैं ऐसे कर, अरे मुझे खेलने की हुड़क लग रही है और तू शौच कर रहा है, मैं अब खेलूँगा तुझको खेलना ही पड़ेगा। तब तक भगवान ने वो मदार के पौधे जो थे उसके फल जो होते हैं गद्देदार होते हैं, मुलायम मुलायम, वही फल तोड़ तोड़ करके ठाकुर जी ने दो चार मारा गोविंद दास को। अब गोविंद दास को भूल गया कि मैं शौच के लिए बैठा हूँ, और वो भी मदार के फल तोड़ तोड़ करके गोपाल को मारने लगे, श्रीनाथ जी को। अब शौच के लिए बैठे हैं कपड़े हटा के शरीर से, और उठा उठा कर मदार के फल मारने लगे। अब भगवान ने और तेजी से मारा तो खड़े हो गए। अब खड़े होकर के मदार के फल तोड़ तोड़ कर कौड़ा के फल से भगवान को मारने लगे। वो मुलायम बहुत होता है गद्दा जैसा, तो उससे चोट तो लगती नहीं थी, लेकिन फिर भी मार दोनों तरफ से चल रही थी और दोनों हंस रहे थे और शरीर का ख्याल नहीं कि नंगे हैं और कपड़ा नहीं पहने हैं, और इस तरह से खेल मची। इधर गोविंद दास की माँ को लगा कि बहुत देर से गया था शौच के लिए, लौट के नहीं आया, क्या बात है, क्या घटना घट गई, घंटों बीत गए। तो गोविंद दास की माँ खोजने के लिए चली और माँ ने चिल्ला करके कहा, अरे, माँ ने चिल्ला करके कहा, अरे गोविंद दास कहाँ रह गया, कितनी देर लगा दी शौच के लिए। तो गोविंद दास तो कुछ बोले नहीं, मन में सोचने लगे, अरे मैं तो भूल ही गया था कि शौच के लिए बैठा हूँ, ये इधर तो मेरे साथ कन्हैया खेलने लगे। तब तक भगवान ने सोचा आप तो कुछ करना ठीक नहीं, जा करके झट से उनके पीछे वो छिप गए और मार से भी बच गए भगवान। इधर मैया आई और मैया के साथ चल पड़े गोविंद दास। तो फिर उनको याद आया कि मैंने तो शरीर भी अभी धोया नहीं, तो मैया को कह दिया तू चल मैं अभी आ रहा हूँ। फिर अपने शरीर की शुद्धि किया, उसके बाद घर गए। तो ऐसे भगवान के साथ खेलने में उनको लौकिक सदाचार और नियम शुद्धि ये सब आचार विचार भी भूल जाते थे। इतना प्रेम विभोर हो जाते थे कि उनको शरीर की और संसार की नियम आदि की बातें भी भूल जाती थी। ऐसी लीलाएं ठाकुर जी उनके साथ किया करते थे। और एक दिन तो ऐसा हुआ कि मंदिर में भोग जो जा रहा था, पुजारी लेके जा रहा था, तो रसोईया, तो वो जब अंदर मंदिर में घुसने लगा तो सामने आकर के गोविंद दास खड़े हो गए और गोविंद दास ने कहा कि पहले भोग मुझे खिलाओ, पहले भोजन मुझे कराओ, इसके बाद फिर मंदिर में ले जाना। इतना जोर से डांट करके कहा था कि रसोईया को गुस्सा आ गया, बड़ा क्रुद्ध हुआ। अरे इसकी बुद्धि खराब हो गई गोविंद दास की, भगवान के भोग जाने के पहले कह रहे हैं कि पहले मुझे खिलाओ, इसके बाद भगवान के लिए थाल ले जाना। तो क्रोध में उन्होंने थाली पटक दिया रसोईया ने और फिर विठलनाथ गोसाई जी से जाकर पुकार किया कि गोविंद दास की अनीति अब हमसे सही नहीं जाएगी महाराज, वो भगवान के थाल के पहले कह रहे हैं कि पहले मुझे खिलाओ। तो विठलनाथ गोसाई जी ने बुलाया, कहा बेटा ऐसा क्यों कर रहे हो तुम, तुम्हारे मन में ऐसी क्या बात आ गई कि भगवान के भोग से भी पहले अपने लिए भोजन मांगने लगे। तो गोविंद दास तो भाव विभोर थे प्रभु के साथ खेलने के लिए, तो उन्होंने कहा जी गोसाई जी मैं इसका रहस्य आज आपको बताता हूँ, मेरी बात ध्यान से सुनिए। ये ठाकुर जी पहले खाकर वन को चले जाते हैं और मैं भोजन करके बाद में जाता हूँ, तो मुझे बहुत खोजना पड़ता है, जब वन में मिलते नहीं हैं, मैं खोज खोज करके थक जाता हूँ और बहुत परेशान होता हूँ। ये मुझे चिढ़ाते हैं कि तो खोज नहीं पाया मुझे, तो इसलिए मुझे अब भोजन पहले करना था, जिससे ये जाए तो मैं भी पहुँच जाऊँ साथ ही साथ। तो विठलनाथ गोसाई जी मुस्करा दिए। उन्होंने कहा देखो आज से ये नियम रहेगा कि श्रीनाथ जी के लिए जब भोग की थाल जाएगी तो उसके थोड़ा पहले ही, बल्कि साथ साथ ही मान लो, अमनिया मतलब बिना लगा, बिना भोग लगा भोजन गोविंद दास जी को दिया जाएगा। बिना भोग लगा भोजन की थाल गोविंद दास को दी जाएगी और वैसे उसी समय मंदिर में। तब से श्री विठलनाथ गोसाई जी यही करते थे, भगवान को और विठलनाथ गोसाई ने नियम बना दिया कि जब श्रीनाथ जी के लिए भोग की थाल जाएगी उसी समय गोविंद दास जी को भोजन दिया जाएगा, जिससे दोनों वन में एक साथ खेलने के लिए जाएं। पहले तो विठलनाथ गोसाई जी ने श्रीनाथ जी से कहा यही मंदिर के आंगन में खेला करो, वन में क्यों जाते हो? तो श्रीनाथ जी बोले नहीं नहीं, मुझे यहाँ अच्छा नहीं लगता, मुझे तो गोविंद दास के साथ वन में खेलना अच्छा लगता है गोसाई जी, इसलिए मुझे तो रोजाना ही वन में जाना है। तब उनके दोनों की रुचि को देख करके दोनों को भोग एक साथ दिया जाता था, फिर दोनों एक साथ वन में खेलने जाते थे। बिल्कुल द्वापर की तरह से लीला कलयुग में विठलनाथ गोसाई जी के शिष्य गोविंद दास और श्रीनाथ जी की होती थी। श्री राधे राधे।